हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं टिकी और स्वागत है आपको अपने ही channel Tiki's tips and tricks पर। कैसे हैं आप लोग? भगवान की कृपा से आप सारे स्वस्थ और मस्त होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। तो टाइटल देख के तो आप लोग जान गए होंगे आज का वीडियो मेरा किसके ऊपर है। जी हाँ, मैं गंगूबाई लुक को यहाँ पे रिक्रिएट करने वाली हूँ। एक्चुअली इस एक ही वीडियो में मैं उसका मेकअप भी, हेयर स्टाइल भी और उसका गेटअप सारा कुछ शेयर करने वाली थी एक ही वीडियो में। एडिटिंग वगैरह सब कुछ ख़त्म हो गया था, बस वो एडिटिंग के एप्लीकेशन से वो शेयर ही नहीं हो पाया, सेव ही नहीं हो पाया। तो उसके वजह से मैंने सारा कुछ ट्राई कर लिया। फाइनली इस तरह सोचा कि उसका डिवाइड कर लेती हूँ पार्ट पार्ट अलग अलग, मेकअप का, हेयर स्टाइल का और गेटअप का सारा कुछ अलग अलग कर लूँगी। पहले ये मेकअप वाला ट्राई करके देख लेती हूँ, ये भी हो पाएगा या नहीं मुझे पता नहीं। बस ट्राई करती जा रही हूँ, शायद कुछ हो पाए, कुछ सेव वगैरह हो जाए जाके गैलरी में। चलिए आगे ईश्वर की मर्जी। ये मेरा 7वां नंबर का एडिटिंग किया हुआ वीडियो है। 6 बार मैं डिलीट कर चुकी हूँ एडिट किया हुआ वीडियो, कुछ ना कुछ वजह से अपलोड नहीं हो पा रहा था। लास्टली मैंने कुछ इस तरह से देखिए, इसमें कुछ भी लेयर वगैरह मैं एडिट नहीं की हूँ, सिर्फ वॉइस दी हूँ और ना ही म्यूजिक ना ही कोई सब्सक्राइब बटन वगैरह कुछ भी नहीं लगाई हूँ। इस तरह से मैं, ये भी अगर नहीं होगा तो मुझे इतना गुस्सा आ रहा है, मैं तो सोच रही हूँ यूट्यूब ही छोड़ दूँ। अरे अपलोड नहीं होगा तो वीडियो फिर क्या करें। तो देखते हैं आगे ईश्वर की मर्जी। चलिए वीडियो की तरफ जो थी वे उसके ऊपर भी आ जाते हैं। मैं क्या टेंशन लेके बैठी हूँ, टेंशन तो होगा ही ना, अपलोड नहीं हो रहा है तो किस बात की वीडियो, क्या शेयर करना, क्या कुछ। चलिए, तो काफ़ी आगे बढ़ चुका है वीडियो। जैसे कि आपने देखा, सबसे पहले मैंने स्किन को अच्छे से रोज़ वाटर से साफ़ किया। काफ़ी डल हो चुका है मेरा स्किन, मुझे पता है कई दिनों से मैंने कोई स्किन केयर नहीं किया है और ये इतना गर्मी की वजह से मन भी नहीं करता है कुछ करने को। और उसके बाद रोज़ वाटर से क्लीन करने के बाद मैंने फेस पे अप्लाई किया लोटस का सीरम। यहाँ पे मैं बता देना चाहती हूँ, यहाँ पे मेकअप के लिए मैंने जितना प्रोडक्ट लिया है वो लोटस का, स्विच ब्यूटी का एंड मेबलिन का यूज़ की हूँ। तो लोटस का सीरम, मैंने लोटस का पर्टिकुलर सीरम मैं वो नहीं बोल रही हूँ, आप कोई सा भी सीरम लगाओ या फिर और कुछ लगाओ, मॉइस्चराइज़र क्रीम या कुछ भी, लेकिन मेकअप से पहले कुछ बेस लगाना ज़रूरी होता है, इसलिए मैंने वो लगाया। उसके बाद मैंने फेस पे अप्लाई किया फाउंडेशन। फाउंडेशन को अच्छे से फेस पे और नेक पे अप्लाई करके उसके बाद ब्रश के मदद से अच्छे से ब्लेंड कर दिया। और यहाँ पे मैं कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। कंसीलर एक्चुअली मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन यहाँ पे मैं जैसे कि पहले बोल चुकी हूँ मेरा स्किन काफ़ी डल हो चुका है, इसीलिए अंडर आई के नीचे और जहाँ पे भी मुझे थोड़ा डार्कनेस दिख रहा था तो उसके ऊपर मैंने कंसीलर चढ़ाया। और यहाँ पे उसके बाद हाइलाइटर की तरह मैं यूज़ कर रही हूँ मेरा जो ब्राउन कलर का लिप लाइनर का पेंसिल है, उसका मैं थोड़ा टचअप दे रही हूँ। और उसके बाद और एक पैलेट से देखिए मेरा और एक कोट चढ़ाऊंगी मैं कंसीलर का। <laughs> शायद ये मेरा पहला मेकअप होगा जिसमें मैंने ना कुछ ज़्यादा ही लिपा पोता कर दिया है, तो फेस पे काफ़ी कुछ कोट चढ़ा दिया। ये तो बहुत कम है, और भी बहुत कुछ चढ़ाते हैं, लेकिन मुझे मेरे हिसाब से, मैं जितना मेकअप लेती हूँ रेगुलर मेकअप के हिसाब से मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रहा है ये। तो अभी चलते हैं आईब्रो के तरफ। आई शेडो, ब्राउन कलर का आई शेडो और ब्रश की मदद से मुझे आईब्रो फिल करना बहुत अच्छा लगता है। मेरा ये रेगुलर स्टाइल है। यहाँ पे मैं मोटा सा आईब्रो बनाऊंगी। इस मेकअप के लिए मुझे मोटा सा आईब्रो चाहिए, तो उसके लिए मैं तीन चीज़ों का यूज़ करूँगी। पहले तो इसको फील कर दी ब्राउन आई शेडो से, और उसके बाद मैं थोड़ा लाइन दूँगी डार्क कलर का जो है ब्राउन कलर का वो लिप लाइनर है उसी के मदद से, और उसके बाद लास्टली मैं टचअप दूँगी मस्कारा का। तो हो गया ये मेरा आईब्रो। उसके बाद आई मेकअप की तरफ चलेंगे। सबसे पहले आई शेडो के लिए मैं यहाँ पे बेस चढ़ा रही हूँ सिल्वर कलर का हाइलाइटर। उसके ऊपर ही मैं कुछ ब्राउनिश कोट चढ़ाऊंगी जो मुझे सही लगता है गंगूबाई के मेकअप लुक के लिए। अगर आपने ध्यान से देखा होगा गंगूबाई के लुक को, तो उसने सारा कुछ, चाहे ब्लशर हो चाहे आई शेडो हो, हल्का ब्राउनिश कलर कोट चढ़ाया हुआ है। तो उसी तरह का मैं टचअप देने की कोशिश करूँगी। तो हाँ, गंगूबाई के लुक के लिए उसका जो है आई मेकअप खास इफेक्ट छोड़ता है, तो उसके लिए हमें आई मेकअप की तरफ खास ध्यान देना होगा। तो यहाँ पे मेरा ब्राउनिश कोट चढ़ रहा है। मैंने मिक्स मैच करके गंगूबाई लुक के लिए यहाँ पे मैंने दो कोट चढ़ाए हैं। तो ब्राउनिश का ही सेम, पहला तो बेस रह गया है वो वाइट सिल्वर कलर का, उसके ऊपर मैंने दो कोट और चढ़ाए हैं। और यहाँ पे ब्लशर भी मेरा हो गया। जैसे कि मैं पहले बोली हूँ, गंगूबाई के आई मेकअप के तरफ खास ध्यान देना होगा। उसके लिए हमें lower water line and upper water line को काजल से सबसे पहले फिल करना है। मुझसे ना अपर वाटर लाइन हमेशा लगाया नहीं जाता, मैं उसको बहुत ही कम लगाती हूँ। एकदम ज़रूरी ना हो तो मैं उसको अवॉइड करती हूँ। <laughs> आंसू आ जाता है मेरे आँख से, बट इसमें लगाना ज़रूरी था। तो देखिए काजल हो गया। उसके बाद ना हम नीचे के तरफ एक मोटा सा धार खींचेंगे गंगूबाई लुक के लिए। मोटा सा धार, चाहे आप पेंसिल से लगाओ, आई पेंसिल से या ब्रश से लगाओ, किसी से भी लगाओ, लेकिन मोटा सा और फिनिशिंग वाला हमें धार चाहिए, मोटा सा धार। और उसके बाद हमें जो है आईलाइनर ऊपर के तरफ बहुत पतला सा खींचना है, एकदम पतला सा। देखिए मैं यहाँ पे कितना पतला सा आईलाइनर खींच रही हूँ, बस दोनों तरफ हो जाए। उसके बाद आई लेसेस की तरफ आएंगे। मैं यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा आई लेसेस ऐड नहीं की हूँ, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। देखिए मैं सिर्फ यहाँ पे लेसेस को कर्ल करूँगी और उसके बाद मस्करा चढ़ा दूँगी।
और हाँ फ्रेंड्स, और एक बात मैं बताना चाहती हूँ आप लोगों को कि मुझसे इस दौरान, इस मेकअप के दौरान एक मिस्टेक हो गया है, छोटा सा या बिग मिस्टेक जो भी आपके नज़र में हो, तो फाइनली वो भी मैं आपसे शेयर <laughs> करूँगी, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं बताऊँगी। हाँ, इस दौरान अगर आपने पकड़ लिया तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, खुशी होगी मुझे। तो उस अगर मिस्टेक को नज़रअंदाज करते हुए अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है, आपको मेरा वीडियो देखना अच्छा लगता है, पसंद आता है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को तो ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो फिर अब चलते हैं लिप मेकअप के तरफ। यहाँ पे लिप लाइनर की तरह वही मैंने डार्क कलर का वो ब्राउन कलर का लिप लाइनर यूज़ की, जो मैं आईब्रो के लिए और हाइलाइटर के लिए यूज़ की थी, वही सेम पेंसिल। और उसके बाद मैं दो कलर की लिपस्टिक यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, एक के ऊपर एक कोट चढ़ा रही हूँ। थोड़ा कलर, जो कलर मुझे चाहिए वो कलर नहीं था मेरे पास, उसके लिए मैंने दोनों को ट्राई करके कुछ इस तरह का कलर निकाला। और उसके बाद ये देखिए गंगूबाई का जो है दो हाइलाइटर पॉइंट, उसका बिंदी और उसका काला टीका वो भी कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पे बिंदी जो है मैं एक ढक्कन की मदद से और रेड कलर के लिपस्टिक से लगा रही हूँ, और जो उसका काला टीका बनाऊंगी वो आईलाइनर से पॉइंटेड है तो बन जाएगा आसानी से। तो देखिए ये हो जाए, बस हो जाएगा हमारा गंगूबाई का कंप्लीट लुक। और उसके साथ हम एसेसरीज क्या लेंगे वो भी थोड़ा मैं आपको दिखा दूंगी। चलिए फिर ये तो कंप्लीट हो गया हमारा लुक।
लुक।
एसेसरीज की तरफ चलें तो मैंने ज़्यादा कुछ नहीं लिया है। ये बड़ा सा एक टॉप, गोल्डन कलर का इयरिंग, ब्लैकिश ज्वेलरी वगैरह भी मैं ले सकती थी, लेकिन मेरे पास उसका एक ही प्रॉब्लम था, मेरे पास उसका मैचिंग का नोज़ पिन नहीं था। गंगूबाई लुक के लिए नोज़ पिन ज़रूरी है, तो उसके लिए मैंने गोल्डन कलर का ये टॉप ले लिया। और उसके साथ मेरे पास एक नोज़ पिन के लिए एक जुगाड़ू ट्रिक लगा लिया मैंने। अगर मेरे चैनल को आप पहले से जानते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरा जो है जुगाड़ू tips या Tricks के ऊपर ही आधारित होता है। जितना कम इन्वेस्टमेंट में आप अच्छा चीज़ कर सको वही मेरा मोटिव रहता है। तो ये देखिए एक प्रेस इयरिंग का जो है जोड़ा है, तो उसमें से एक मैं नोज़ पिन की तरह यूज़ कर लूँगी। गोल्डन कलर का है ये, तो इसीलिए मैं इयरिंग गोल्डन कलर का ली थी। तो चलिए फ्रेंड्स, ये तो हो गया फाइनल लुक मेरा गंगूबाई का। और हेयर स्टाइल का अगर ये अपलोड हो जाए तो भगवान की कृपा से हेयर स्टाइल का और अलग से गेटअप का भी मैं शेयर कर लूँगी। हाँ, वो जो पहले मैं आपसे बात की थी मिस्टेक के बारे में, तो <laughs> अगर आपने अभी तक पकड़ लिया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तो चलिए मैं बता देती हूँ। उसका जो है सबसे हाइलाइटर पॉइंट है उसका जो है काला टीका, वो मैं ना गलत तरफ लगा ली थी। सारा सब कुछ रिकॉर्ड वगैरह हो गया, रील्स वगैरह मेरा सब कुछ बन गया, उसके बाद मुझे ध्यान आया। बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। भगवान की कृपा से ये वीडियो अपलोड हो जाए उसके बाद दूसरे वीडियो में मिलेंगे। Take care.